तो गेम के अंदर में आ चुका है बिल्डर अप्रेंटिस। क्या आपको लेना चाहिए, किनको लेना चाहिए, क्या ये इन्वेस्टमेंट अच्छा है, एंड uh, इन्हीं सब टॉपिक्स पे ये वीडियो है। एंड मेरे को बहुत ज़्यादा कमेंट्स आ रहे थे रिगार्डिंग this कि राणा जी एक बार बताओ यार, हम ले नहीं ले, किनको लेना चाहिए, क्या ये यूज़फुल uh, रहेगा। एंड कुछ क्वेश्चन तो ऐसे भी आ रहे थे क्या ये वन टाइम यूज़ है या लाइफ टाइम रहेगा। तो सारे क्वेश्चन के जवाब मैं आपको दे देता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल ये क्वेश्चन, ये क्या लाइफ टाइम है? तो भाई ये लाइफ टाइम रहने वाला है, ये कहीं नहीं जाएगा। ये बिल्डर पोर्शन जैसा नहीं है कि आपके पास लिमिटेड पोर्शन है, आप लिमिटेड टाइम इसको यूज़ कर सकते हो, ऐसा नहीं है। इसके अंदर में क्या होने वाला है, तो आप यहाँ पर कूल डाउन टाइम देख सकते हो, ये लिखा हुआ। तो आप इसको एक बार यूज करोगे then ये 23 ओवर्स का कूल डाउन लेगा। मतलब आपने एक बार यूज कर लिया तो ये 23 ओवर के बाद ही आप इसको यूज कर पाओगे, और आप इसको रेगुलरली यूज कर सकते हो, कोई लिमिट नहीं है आपके। हर कूल डाउन के बाद आप इसको अपने बिल्डर्स के साथ, किसी भी बिल्डर के साथ असाइन कर सकते हो, वहां जाकर ये काम करेगा और वहां का जो वर्क टाइम है उसको थोड़ा सा कम कर देगा। अब किनको लेना चाहिए ये क्वेश्चन आता है। जैसे I am town hall 16, मैंने केवल इसको लेवल 1 का रखा है, आपने देखा होगा I didn't upgrade, मेरे पास gems है बट मैं अपग्रेड नहीं कर रहा। उसके पीछे रीजंस है why I am not upgrading this. आप भी मत करना, अगर टी एच सिक्सटीन प्लेयर हो, मैक्स आउट प्लेयर हो, तो इसको अपग्रेड करने का कोई फायदा नहीं है आपके लिए जो टी एच सिक्सटीन मैक्स हो चुके हैं। अब क्यों फायदा नहीं है भाई? आपके पास ऑलरेडी छः छः बिल्डर है एंड आप ऑलरेडी मैक्स हो चुके हो, तो अपडेट जो भी आता है clash of clan का फेज वाइज आता है, आप सभी को पता होगा। एक साथ ऐसा नहीं होता, बहुत सारी चीजें आपको अपग्रेड करने को मिल जाती है, धीरे धीरे पार्ट डिवाइड होते हैं एंड धीरे धीरे अपडेट आती है, धीरे धीरे। ऐसा नहीं होता जैसे अभी 325 वॉल्स है तो सारी एक साथ ही आपको अपग्रेड करनी है। शुरुआत में 150 देते हैं, फिर 50 50 बढ़ाते हैं, हर अपडेट में धीरे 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 चीजें होती है। तो आपके जो सिक्स बिल्डर रहने वाले हैं ना, वो ही इस काम को ईजिली हैंडल कर लेंगे, आपको जरूरत ही नहीं पड़ेगी apprentice builder की। एंड आपके लिए ये इन्वेस्टमेंट उतना अच्छा भी नहीं रहेगा। आप ले लीजिए इसको, लेवल 1 लेवल 2 पे रखिए, इनफ गुड है। आप इसको मैक्स मत करिए, ज्यादा gems इसके अंदर मत डालिए, ठीक है, जो मैक्स आउट प्लेयर है। अब बाकी ये किन के लिए सबसे ज्यादा यूजफुल है, जो अभी मिड टाउन हॉल्स में खेल रहे हैं, like town hall ten to town hall fourteen के बीच में जो भी प्लेयर्स है उनके लिए सबसे ज्यादा यूजफुल है। आप गेम को मैक्स करना चाहते हो, आपको पूरा मैक्स करना है अपना account and long term investment के लिए that is the best thing. And एक चीज और मैं आपको टिप दे देता हूं, अब जो लो लेवल प्लेयर्स होते हैं ना, लो टीएच के प्लेयर, टीएच इलेवन ले लो, ट्वेल्व ले लो, थर्टीन ले लो, उनके पास इतने gems नहीं होते। तो मैं आपको सजेशन देता हूं, आप एक साथ इसको मैक्स करने की तरफ मत जाइए, भले आपके पास gems हो, 6500 टोटल मैक्स ये gems लेगा टू अपग्रेड, बट आप यहां पर धीरे धीरे इसको अपग्रेड कीजिए। आप फाइव फाइव हंड्रेड में इसको टू या थ्री लेवल पे कर लीजिए, देन आप इसको होल्ड कर दीजिए, because ये काम करेगा।
जैसे लेवल वन का वन ओवर करेगा, लेवल टू का टू ओवर करेगा, तो आप इसको टू थ्री लेवल का कर लीजिए और इसको यूज करते रहिए। एंड लॉन्ग टर्म में ये आपको एक अच्छा इन्वेस्टमेंट रहने वाला है, आपको हेल्प करेगा मैक्सिंग में, आप थोड़ा जल्दी अपग्रेड कर पाएंगे। तो जो लो टीएच है उनके लिए ये वरदान है भाई, लिटरली आप जल्दी मैक्स कर पाओगे ऑब्वियसली। और अभी जो ब्रांड न्यू अपडेट आया उसके बाद में कोस्ट रिडक्शन भी ऑलरेडी हो चुका है, तो वो भी आपके लिए एक प्लस पॉइंट है और ये बिल्डर आपकी हेल्प जरूर से करेगा। It's just like an investment यार। सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड gems भी अगर कोई देना चाहे एक साथ, अगर आपके पास है तो आप श्योरली दे सकते हो, बट लोअर टीएच वाले, मैक्स टीएच वालों के लिए तो इतना काम का बिल्डर नहीं है क्योंकि ऑलरेडी वो मैक्स है। एंड uh, अभी देखोगे तो मैं फोर्ज कर रहा हूँ एंड फोर्ज में मैं इसको यूज़ भी नहीं कर सकता। एंड फोर्ज में यूज़ होता तो फिर भी मैं सोचता कि वहाँ पर आठ घंटे का काम कर देगा जाकर फोर्ज में, एंड यहाँ पर आठ आठ घंटे कम हो जाएगा तो क्लैन कैपिटल में कुछ फ़ायदा होगा, तो ऐसा भी नहीं हो रहा। तो नॉर्मली मैक्स वाले मत लो, लोअर टी एच वाले ले सकते हो, धीरे धीरे अपग्रेड करना, एक साथ मत करना, एक साथ आप gems का खर्च करोगे तो अच्छा भी नहीं है। और बाकी जिनके पास है gems वो कर सकता है, गो अहेड। एंड ये डेफिनेटली लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए एक बेस्ट सॉल्यूशन रहेगा आपकी बिल्डिंग अपग्रेड के लिए। एंड सेकंड थिंग, आपको हर बार इस बिल्डर को कूल डाउन टाइम एंड होने के बाद यूज करना पड़ेगा मैनुअली जाके, ये ऑटोमेटिक नहीं रहने वाला। आपने एक बार इसको असाइन कर दिया वर्क कोई भी, ये जाकर करेगा, आकर सो जाएगा, तेईस घंटे सोएगा, फिर वापस से जागेगा। जब जागेगा ना तो आपको इसको वापस मैनुअल आकर लगाना है। तो आपको keep keep doing this thing, क्योंकि इसका मैक्सिमम वैल्यू लेना है तो आपको कूल डाउन टाइम खत्म होते हैं आपको इसका एंड टू एंड वापस कहीं ना कहीं यूज कर लेना है। तो आप जैसे ये करते रहेंगे लॉन्ग टाइम में ये आपको एक अच्छा बेनिफिट देगा। बाकी I hope मैंने अच्छे से एक्सप्लेन किया होगा किनको लेना चाहिए किनको नहीं लेना चाहिए। आ, ये पूरा एक पूरा पर्टिकुलर वीडियो बना दिया मैंने केवल बिल्डर अप्रेंटिस पे, because यही एक ब्रांड न्यू अपडेट आया गेम के अंदर जिसमें मेरे को क्वेश्चंस आ रहे थे। I hope अब आपको समझ में आ गया होगा। चलो भाई चलते एक लेजेंड अटैक कर कर आते हैं। और भाई आ, अभी मेरे पे एक वन स्टार डिफेंस आ गया यार, कल कितना दिन खराब था, केवल एक डिफेंस आया, मेरा भी एक ही डिफेंस, मेरा भी एक ही अटैक फेल हुआ था, but low level low percent हो गया था थोड़ा, तो माइनस फोर लग गया। बट स्टिल भाई मेरे बेस में पता नहीं क्या होता, सारे डिफेंस जल्दी जल्दी चले जाते हैं। चलिए अब अटैक करते हैं। आर्मी ट्रेन है यहाँ पर, मेरे को अरे फ्रोजन एरो यूज करने का है भैया, ये तो बवाल हो जाएगा भाई। हीलर पपेट के साथ फ्रोजन एरो यूज करके देखते हैं क्या होता है। तो basically we are down in this base and यहाँ पर टी एच के ऊपर में आप देखोगे तो आपको दिखेगा एक इनविजिबिलिटी स्पेल टावर, जो कि यार मैं बोलूँगा यार अजीब ही रहता है। एंड ये बेस भी कॉम्प्लिकेटेड तो है, बट मैं सोच रहा हूँ इसमें टी एच साइड से जाऊं मैं अटैक पे तो मैं बताऊं क्या कर रहा हूँ। यहाँ पर दो यूज़ करेंगे, दो यूज़ करेंगे, आ, दो और कर लेंगे, दो और कर लेंगे, ठीक है। ये किंग को डिप्लॉय कर लूंगा मैं, जाइंट बॉम्ब वगैरह आ रहे हैं। मेन तो हिडन टेस्ला वगैरह यहाँ से टूट जाने चाहिए, टूट भी गए, बढ़िया है। वॉल ब्रेकर, वो शिट, वॉल ब्रेकर ने वॉल ही नहीं ओपन किया। अब टी एच किंग अगर ले लेगा तो तो मेरे लिए चंगा है भाई, अदरवाइज थोड़ा बहुत प्रॉब्लम होगा, वो अपन देख ही लेंगे। फ्रीज करना पड़ेगा, इधर एक एबिलिटी यूज करते हैं, डन, ठीक है, done, okay more done. And king तो बाहर आ रहा है भाई, चलो वो अपन बाद में लेते हैं। यहाँ से अपन आर्मी डिप्लॉय करना शुरू कर लेते हैं, ग्रैंड वार्डन के साथ में क्वीन, एंड यहाँ से सारी की सारी हीलर्स आ जाएगी। Might be I can use my royal champion on that, on town hall, काफ़ी कॉम्प्लिकेट कर देगा। इधर मेरे को क्वीन का एबिलिटी, रेज एंड एक फ्रीज यूज़ करना पड़ेगा। रॉयल चैंपियन भी मैं आर्मी के साथ ही डाल लेता हूँ। एंड uh, यहाँ वार्डन का एक एबिलिटी आ जाएगा, इधर एक पॉइजन आ जाएगा। अभी माइट भी क्वीन ले लेगी टी एच तो दिक्कत नहीं आएगी। एंड अब फ्रीज करना है कि स्कैटर शॉट फ्रीज हो जाएगा, कोर के अंदर हील एंड रेज आ जाएगी। इधर एक और skeleton on the T H side, यहाँ एक हेड हंटर डिप्लॉय कर लेते हैं, इधर एक और फ्रीज कर लेते हैं बिकॉज आर्मी कॉम्प्लिकेट कर देगी तो दिक्कत हो जाएगी। यहाँ पर एक रेज आ जाएगा, क्वीन फाइनली जाके टी एच की तरफ अब माइट भी मूव कर लेगा एंड टी एच को डाउन क्वीन कर देगा। बाकी अटैक ठीक जा रहा है एंड चलो ठीक है, टी एच नहीं भी डाउन करे बट अपने पास आर्मी बहुत ज़्यादा जिंदा है, अपन इजीली इस बेस को क्लियर अप कर लेंगे, दिक्कत नहीं आएगी, कुल मिला के बात वही है। एंड यहाँ पर रॉयल चैंपियन अभी फुल एचपी पे, किंग बचा हुआ है, रूट राइडर वगैरह वॉल ओपनिंग बिल्कुल बखूबी अच्छे से कर रहे हैं। पेक्का भी जिंदा है अभी बेस के अंदर में, तो हो गया भाई ये बेस डन। एंड क्वीन ने अच्छा करा यार, वो इनविजिबल स्पेल टावर ले लिया, वरना वो प्रॉब्लम कर देता, but still over powered attack है विदाउट अ प्रॉब्लम। अटैक अच्छा लगा हो, वीडियो अच्छी लगी हो, टिप्स अच्छी लगी हो तो make sure to subscribe guys, because we are very close to complete fifty thousand subscriber goal. And एक अनाउंसमेंट है, फिफ्टी के सब्सक्राइबर पे गिव अवे आने वाले gold passes and hero skins के, तो मेक श्योर टू सब्सक्राइब अगर नहीं किया है तो कर लेना। बाकी मिलते हैं इसके अगले एपिसोड के साथ। जो वीडियो आपको चाहिए कमेंट करके बता देना, I will made a video on your जनता का टॉपिक पे वीडियो बनाएंगे, जो भी आपको चाहिए कमेंट करो एंड मिलते हैं अगले एपिसोड में। चलो थ्री स्टार के साथ में वीडियो एंड हो रही है तो I am happy little bit. बाकी दिन में तीन बजे से स्ट्रीम करेंगे, लेजेंड अटैक्स लाइव करेंगे, आ जाना वहां भी। मिलते क्लैश वाले में, nice day clash, I love you all.